हेलो दोस्तों, नमस्कार। बीमार गाय का डायग्नोसिस कैसे करें और उसका ट्रिक्स क्या है ट्रीटमेंट की, ये मैं आज बताना चाह रहा हूँ। देखिएगा आप, सबसे पहले गाय को चला कर देखते हैं, जो भी बीमार पशु है उसकी चाल कैसी है, चाल इसकी नॉर्मल है। फिर हम पशु को होल्ड करते हैं, कवर करते हैं, ताकि हम सही तरीके से उसका एग्जामिनेशन कर पाएँ। केस हिस्ट्री लेते हैं ऑनर से, सीजन को देखते हैं, ब्रीड देखते हैं। तो अब हम इसका होल्ड कराने के बाद दोनों तरफ से इसे बंधवा दिया है। अब हम इसका टेम्परेचर देख रहे हैं, कितना टेम्परेचर है। टेम्परेचर देखने के लिए थर्मामीटर को हम पकड़ के रखते हैं। आमतौर से बच्चे थर्मामीटर को, को छोड़ देते हैं, थर्मामीटर को छोड़ा ना जाए, पकड़ा जाए। क्योंकि अगर थर्मामीटर आपने छोड़ दिया है, उसी टाइम अगर भैंस ने गाय ने गोबर कर दिया तो थर्मामीटर नीचे आके गिर जाएगा। टेम्परेचर इसका नॉर्मल आया है। तो बाकी चीज़ों को हम देखेंगे। बॉडी कोट पे हमने हाथ लगा के देखा है कि जिस्म इसका गर्म या ठंडा है। आपको देख रहे हैं, देखिए आप, बिल्कुल कंजस्टेड आई पड़ी हुई है इसकी। कान छू के देख रहे हैं, कान गर्म है नहीं है। ये लिम्फ नोड बहुत ही बड़ा फैक्टर है, लिम्फ नोड इसकी सूजी हुई है, यहाँ पर सोलन है। दोनों तरफ हम हाथ लगा के देखते हैं कि अगला हिस्सा गर्म तो नहीं है, पिछला हिस्सा गर्म तो नहीं है, दोनों बॉडी कोट नॉर्मल है या नहीं है। कान पकड़ के देखते हैं, कान ठंडे हैं नहीं है, और इसकी कानों की जो वैन है, नसें हैं, ये उठी हुई हैं, उभार लिए हुए हैं नहीं है, प्रोमिनेंट है नहीं है। गोबर को भी हम देख रहे हैं, ये बहुत बड़ा लक्षण है। गोबर अगर कोई पशु नहीं किया है, किया है तो हम हाथ डाल के अगर गोबर बाहर पड़ा तो उसको वैसे ही देख लेते हैं। तो इसने कई दिन से गोबर नहीं किया था, उन्होंने बताया थोड़ा थोड़ा कर रही है, तो हमने इसको गोबर निकाल के देखा, गोबर में काफ़ी बदबू है। जैसे ही हमने गोबर निकाला तो इसने गोबर कर दिया। तो सिंपली हमने इसको डायग्नोस किया, अगर ट्रिप्स का केस है तो ट्रिप्स के केस का कैसे ट्रीटमेंट करते हैं, अब हम स्टेप बाय स्टेप बता रहे हैं। हमने दो बोतल इसमें, एक डीएनएस और एक पाँच परसेंट बोतल का इस्तेमाल किया है। आईवी इंजेक्शन ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन चालीस एम एल दिया है। चालीस एम एल ही क्यों दिया है? चालीस एम एल की जो डोज कैलकुलेट करोगे तो दो ग्राम बैठेगी। दो ग्राम एंटीबायोटिक इसको हमने आईवी दे दिया। अब हम इसको जो है दूसरा इंजेक्शन देने जा रहे हैं। यह जीट इंजेक्शन रखा हुआ है हमारे पास, मेलोनेक्स रखा हुआ है, ये हम आपको बोतल दिखा रहे हैं। ये सारी चीज़ें हम आपको दिखा रहे हैं कैसे कैसे हम ट्रीटमेंट करते हैं। ये R T U, Berin R T U है, तो जब ट्रिप्स का केस है तो आर टी यू लगेगा, जब आर टी यू लगेगा तो सी पी एम भी लगेगा। ये कौन सी प्लेक्स है, ये हम आई वी देंगे बीस एम एल। चूँकि लीवर ख़राब है, काफ़ी दिन से खाया नहीं है इसने। ये प्रोटोजोआ का इलाज है। जनरली इसकी डोज बीस एम एल होती है, लेकिन इस केस में हम इसको थोड़ा बढ़ा कर दे रहे हैं। तो ये बीस बाईस एम एल हमने इसको आर टी यू दे दिया।
सीपीएम कहाँ है? तो अलग रखो।
दस से पंद्रह एम एल हम इसको जीट इंजेक्शन देंगे। जो कोई भी प्रोटोजोआ की बीमारी के जब हम इलाज करते हैं तो सी पी एम देते हैं।
हो गया काम।
ये इंजेक्शन लगाने का जो तरीका है ये देखिए आप, पहले थपथपी लगाएंगे इसको, ये थपथपी लगाने के बाद इसको लगाएंगे तो ये ज़्यादा परेशान नहीं करेगी। और एक इंजेक्शन से जब दूसरा इंजेक्शन लगाते हैं तो उसी निडल से ही लगाते हैं, लेकिन उसमें से ये इस टाइप से एक बूंद इसमें से अगले इंजेक्शन की जो दवा भरी है उसको बाहर निकाल देते हैं, डिस्कार्डेड कर देते हैं, ताकि उसका साल्ट उसमें न रह जाए। इसीलिए इंजेक्शन फूल जाते हैं, सूज जाते हैं एक से दूसरे। ये हर बार हम इंजेक्शन को धोएंगे। अगर आपने इंजेक्शन नहीं धोया तो क्या होता है, वहाँ पर जब आप लगाते हैं तो लोग बताते हैं कि इंजेक्शन की जगह साइट ऑफ इंजेक्शन जो थी वो सूज गई, ख़राब हो गया। ये देखिए इसमें हम इंजेक्शन लगाएंगे तो ये थोड़ा हिल जाएगी। हिलने के बाद आपको सिरिंज को छोड़ना है, निडल को नहीं छोड़ना है, और इसको हम दबा देंगे। निडल को पकड़ के इंजेक्शन लगाते लोग एक हाथ से, और इंजेक्शन के बाद इसको लगा दिया, ट्रीटमेंट के बाद ये भाग गई और एनर्जी लेवल बढ़ गया। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, thank.